जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बातें करेंगे आज के ट्रेडिंग सेशन में जो हमें Stock market में गिरावट देखने को मिली है उसके ऊपर में कि आज Stock market में कितनी गिरावट हुई और क्यों गिरावट हुई और क्या ये जो गिरावट है वो और गहरा सकती है, क्या हमें और भी बड़े गिरावट देखने को मिल सकते हैं। देखिए दोस्तों, Stock market के बारे में कुछ भी गारंटी से ठीक-ठीक नहीं कहा जा सकता है, लेकिन जैसा लोग बातें कर रहे हैं, जैसा एक्सपर्ट बातें कर रहे हैं, इस हवाले से कुछ बातें मैं आप सभी को जरूर बताऊंगा इस वीडियो के अंदर में। लेकिन उससे पहले आज जो हमें ट्रेडिंग सेशन के दौरान Stock market में इंडेक्सेस के लेवल देखने को मिली है उसके बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो इस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आज की तारीख आप देख लीजिए। आज है 9 सितंबर 2024 और आज जो इंडियन Stock market में हमें गिरावट देखने को मिली है इसी विषय पर चर्चा करेंगे। और आज के वीडियो में मैं आप सभी को मेजर चार इंडेक्स के बारे में बताऊंगा। इन चारों इंडेक्स की सिचुएशन को देख करके ओवरऑल इंडियन Stock market की सिचुएशन के बारे में आपको अंदाजा लग जाएगा। मैंने यहाँ पे निफ्टी बैंक इंडेक्स को ऐड नहीं किया है, उसमें आज लगभग एक परसेंट के आसपास की तेजी थी। सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स के बारे में। यहाँ पे देख सकते हैं लगभग एक तिहाई परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली है, जो कि है 0.34% का, जो कि आप कह सकते हैं कि नॉर्मल है। इतना तो उतार चढ़ाव लगभग हमेशा ही हमें देखने को मिलता है। वहीं पे बात की जाए निफ्टी 500 इंडेक्स की, तो इसे आप कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट फ्लैट फ्लैट बंद हुआ है, 0.10% की यहाँ पे गिरावट थी। वहीं पे अगर बात की जाए निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स की, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि एक चौथाई परसेंट का हमें गिरावट देखने को मिला है, जो कि है 0.25% का। वहीं पे बात की जाए निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 0.83% का गिरावट हमें देखने को मिला है। कह सकते हैं कि लगभग लगभग एक परसेंट के आसपास का है, एक परसेंट से थोड़ा सा कम है। लेकिन दिन के दौरान हमें देखने को मिल रहा था कि निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में लगभग डेढ़ परसेंट से ज्यादा का गिरावट देखने को मिल रहा था और ऐसा लग रहा था कि Stock market में आज हमें थोड़ी सी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी। लेकिन Stock market बंद होते होते अच्छा खासा रिकवर कर गया। इन्हीं सारी चीजों को देख करके मैंने अपने Telegram channel पर नोटिफिकेशन भी दे दिया था कि जो भी ऐसे लोग हैं जो बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं कि भाई Stock market में कब गिरावट आएगी, कि मैं अपना पैसा mutual fund में लमसम करूंगा, तो आप इस लेवल पर थोड़ा सा पैसा invest कर सकते हैं। लेकिन वहां पे साफ-साफ ये भी लिखा था कि अगर आप रुक करके वेट करेंगे तो इससे अच्छे मौके भी आपको मिल सकते हैं, जहां पे invest करके आप गिरावट का फायदा उठा सकते हैं। तो अभी तक आपने अगर हमारे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं। यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जब जब Stock market में गिरावट होती है तो लमसम कॉल मिल जाता है। मर्जी आपकी होती है, आप invest करें या फिर ना करें। जब भी अपॉर्चुनिटी होती है तो मैं आप सभी को नोटिफिकेशन दे देता हूं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर आपको बिल्कुल free of cost lump sum call चाहिए होगा तो। और वहीं पे एनएसई एडवांस डिक्लाइंस की बात की जाए तो एडवांस यानी कि जो बढ़ने वाले शेयर्स थे एनएसई के ऊपर में वो आठ थे। वहीं पे इसके अगेंस्ट में जो गिरने वाले शेयर्स थे वो थे पंद्रह सौ तिरानवे, यानी कि ऑलमोस्ट एक शेयर्स के अगेंस्ट में दो शेयर्स गिर रहे थे। इसलिए हमें आज की ट्रेडिंग सेशन में कुछ इस तरह की सिचुएशन देखने को मिली है। तो ओवरऑल आज के इंडियन Stock market के ट्रेडिंग सेशन में आप देख सकते हैं कि हमें इस तरह की सिचुएशन देखने को मिली है। अब हमारा सवाल यहाँ पे ये आता है कि क्या हमें और भी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्या यहाँ पे मार्केट क्रैश जैसी सिचुएशन देखने को मिल सकती है? तो दोस्तों, जिस तरह से लोग बातें कर रहे हैं, जिस तरह से एक्सपर्ट बातें कर रहे हैं, उससे अंदाज़ा तो यही लग रहा है कि बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं, लेकिन फिलहाल में दो चार परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और दो चार परसेंट की गिरावट कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, इंडियन Stock market में ऐसा कभी भी हो सकता है। तो हम उस गिरावट का इंतजार करेंगे और जब भी गिरावट होगी तो मैं Telegram channel पर नोटिफिकेशन आप सभी को दे ही दूंगा। अब मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, उसके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि जी बिजनेस के जो मैनेजिंग एडिटिंग डायरेक्टर हैं अनिल सिंघवी जी, वो एक इंटरव्यू कर रहे थे। उस इंटरव्यू में कोटक महिंद्रा mutual fund के जो शाह जी हैं, जो उस मैनेजमेंट देखते हैं उस mutual fund का, उनसे बातें हो रही थी कि बातें ये हो रही थी कि भाई Stock market में गिरावट क्यों हो सकती है और Stock market में गिरावट नहीं होगी तो इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, यानी कि गिरने के क्या कारण हो सकते हैं और अगर नहीं गिरती है Stock market तो इसका कारण क्या हो सकता है। तो देखिए, दोनों बातें अलग-अलग हैं, दोनों ही चीज़ें पर मैं अभी आप भी आपके सामने चर्चा कर रहा हूँ। देखिए, उन्होंने ये कहा कि Stock market जो अभी फिलहाल है वो एक मजबूत सिचुएशन में है, क्योंकि हमारे जैसे जो रिटेल इन्वेस्टर हैं और जो डी I S हैं, यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, इंश्योरेंस हो गए, हमारे आपके जैसे लोग हो गए, जब भी Stock market में गिरावट हो रही है ना तो उसके अगेंस्ट में खरीदारी करने को तैयार है। और इसके अगेंस्ट में जो एफ I S यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं, जो दूसरे देश के लोग हैं जो हमारे इंडिया में पैसा लगाते हैं, उनकी बिकवाली के अगेंस्ट में जो है ना पूरी पूरी तरह से माल खरीदी कर रहे हैं और उस गिरावट को ऑब्जर्व कर रहे हैं। इसलिए हमें बहुत भयंकर यहाँ पे गिरावट या फिर तेज गिरावट देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि बिकवाली के अगेंस्ट में हमेशा खरीदारी करने के लिए कोई ना कोई खड़े रह रहे हैं, या हमारे जैसे रिटेल इन्वेस्टर या फिर वो जो हम घरेलू संस्थागत निवेशक होते हैं जैसे mutual fund वगैरह, तो वहाँ पे भी तो हम ही लोग पैसा लगाते हैं। तो इस तरह की सिचुएशन की वजह से फिलहाल जो इंडियन Stock market है वो बड़ी गिरावट हमें नहीं दिखा रहा है, क्योंकि हर बार गिरावट में तो खरीदी ही हो जा रहा है। और उधर से ऐसी बात नहीं है दोस्तों, बहुत बड़ी बड़ी बिकवाली हो रही है, लगभग पचास हजार, साठ हजार करोड़, एक लाख, दो लाख करोड़ रुपए की इस तरह की महीने में बिकवाली हो जा रही है। और इसके अगेंस्ट में खरीदारी करना कोई आसान बात नहीं है, लेकिन फिर भी डट करके जो रिटेल इन्वेस्टर हैं वो खरीदारी कर रहे हैं। इसी वजह से हमें जो इंडियन Stock market में बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिल रही है।
और एक अंदाजे से मैं आप सभी को बताऊं तो लगभग सभी mutual fund के पास कुछ न कुछ पैसा कैश है। अगर एक औसत लगाया जाए कि सभी mutual fund के पास दो परसेंट पैसा भी कैश होगा तो लगभग 50 से 60 लाख करोड़ रुपए का जो एयूएम साइज है वो इंडिया के अंदर में है mutual fund का खाली। तो अगर इनके पास कैश जोड़ा जाए तो लगभग एक लाख बीस हजार से लगभग डेढ़ लाख करोड़ रुपए के आसपास का तो कैश सिर्फ mutual fund के पास है। वो भी पैसा invest करना बाकी है। और बाकी जो रिटेल इन्वेस्टर हैं हमारे और आपके जैसे लोग जो गिरावट पर अपना पैसा लगाते हैं, इनके पास अलग से पैसा है। तो ऐसे में जब जब गिरावट हो रही है तब तब इतना ज़्यादा खरीदारी हो जा रहा है कि stock market संभल जा रहा है, इसके वजह से गिरावट नहीं हो पा रही है। लेकिन अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि अगर stock market गिरेगा तो किन वजहों से stock market गिर सकता है। तो जैसा कि मैंने इंटरव्यू में सुना, उनका कहना यह था कि गिरावट उन वजहों से हो सकता है जिसके बारे में आप शायद नहीं सोच रहे होंगे। जैसे मैं, उन्होंने भी यही कहा जिसके बारे में अधिकतर बार हम सुनते रहते हैं कि जब stock market में ऐसे लोग पार्टिसिपेट करने लगते हैं जिनको stock market के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, समझ नहीं है, एजुकेटेड नहीं है। एजुकेटेड से मतलब ये नहीं है कि मेरा वो पढ़े लिखे नहीं है, stock market के बारे में उनको जानकारी नहीं है। जब ऐसे लोग भी stock market में इंटरेस्ट लेने लगे और एंट्री करने लगे और आपको भी सामने से आकर के बताने लगे, तो जब ऐसे लोग, बहुत सारे लोग जब stock market में पार्टिसिपेट कर देते हैं ना, तब फिर stock market गिरने की संभावना हो जाती है। क्योंकि जो समझदार लोग हैं और जो ना समझ लोग हैं, दोनों में अंतर ये होता है कि जो समझदार इंसान होता है, जब stock market में गिरावट होती है तब वो पैसा लगाता है, लेकिन जो नासमझ इंसान होता है ना, जब stock market में गिरावट होने लगती है तो stock market को छोड़ करके भागता है, stock market में अपना सारा सेल ऑफ कर देता है और बेच करके निकल जाता है। तो ऐसे लोग ही जब सेल ऑफ करेंगे ना, तभी stock market गिर सकता है। और ऐसे बहुत सारे लोग जब पार्टिसिपेट कर देंगे जिनको ज़्यादा समझ नहीं है stock market का, तभी stock market में गिरावट होने की संभावना हो सकती है। लेकिन अभी फिलहाल करंट सिचुएशन के ऊपर में बात की जाए कि अभी आपको करंट सिचुएशन कैसी लगती है, तो शाह जी ने कहा कि इस तरह के कुछ कुछ मतलब हद तक लोग तो एंट्री कर चुके हैं, यानी कि कुछ हद तक, जितने लोग चाहिए उतना तो नहीं, लेकिन फिलहाल कुछ हद तक लोग इस तरह के एंट्री कर चुके हैं stock market में। तो संभावना ये है कि stock market में आगे चल करके गिरावट हो सकती है। और जैसा कि मैंने कहा कि यार पाँच दस परसेंट का जो गिरावट है stock market के लिए नॉर्मल है, ऐसा तो कभी भी हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन जिस तरह का सिचुएशन है और मेरा जो अंदाजा है, मैं अपने अंदाजे से बोल रहा हूँ कि बहुत जल्दी आपको पाँच दस परसेंट की गिरावट stock market में देखने को मिल सकती है। लेकिन जो भयंकर गिरावट होती है, जैसे तीस चालीस पचास परसेंट की गिरावट, उस तरह की संभावना तो मुझे फिलहाल नहीं नजर आ रही कि इस तरह का बड़ा गिरावट हमें देखने को मिल सकता है। तो जो मेरा मानना है उसके हिसाब से मैंने बताया, अब कोई भी चीज़ श्योरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता है, लेकिन दो चार परसेंट के आसपास में, पाँच से दस परसेंट के आसपास के में गिरावट फिलहाल में ही हमें देखने को मिल सकती है। और शाह जी ने जैसा कहा कि बहुत सारे ऐसे लोगों ने, लोग ये इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं stock market में जिनको समझ नहीं है। अब ऐसे लोग अगर यहाँ पे invest करेंगे तो उनमें भगदड़ मचेगी और अंधाधुंध से लब करेंगे तो stock market में बड़ी भी गिरावट आ सकती है। और ऐसे बहुत सारे लोग stock market में पार्टिसिपेट कर चुके हैं।
तो आज की वीडियो में यही वो सारी बातें थी दोस्तों जिसको मैंने एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से सोचा कि आप सभी के बीच में चर्चा करूं। आई होप कि आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। तो अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो जाए। और एक बात जरूर कहूँगा कि अगर हमारे Telegram channel को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह के किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।